नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है competition community में और Sangram Series के तहत हम आज फिर से आप सभी के लिए लेकर आ चुके हैं पेपर सेवन पार्ट टू और पेपर सेवन पार्ट टू के अंतर्गत आज हम देखने वाले हैं एक स्पेशल संगठन, एक विशेष ऑर्गेनाइजेशन। वैसे आप मैप देख के बता ही सकते हैं कि क्या हम पढ़ने वाले हैं। इसमें यूरोप का मेन आपको फोटो यहाँ पर नजर आ रहा है, तस्वीरों में आप देख सकते हैं, लेकिन यूरोपियन यूनियन नहीं, आज हम पढ़ने वाले हैं नाटो। अच्छा, आप सभी को एक चीज और बता दें कि इसके पहले भी हमने दो वीडियो ऑलरेडी लेकर आ चुके हैं आप सभी के लिए। राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय संगठन से संबंधित एक पार्ट जो मैंने कराया था एसडीआर से रिलेटेड, आईएमएफ का एसडीआर वाला जो पार्ट है वो आप जरूर देखें। और एक स्पोर्ट्स वाला हमने यहां पर किया था, क्रिकेट के जो प्रारूप होते हैं, फॉर्मेट होते हैं, टेस्ट, ओडीआई और आपके टी ट्वेंटी, तो वो दोनों वीडियोस आप जरूर देखिएगा यदि आपने यहां पर नहीं देखा है। आज का जो टॉपिक है वो है नाटो से रिलेटेड, ठीक है, ये संबंधित है नाटो से। तो कहा जाता है कि वैश्विक परिदृश्य में, जियोपॉलिटिक्स में नाटो का और ससुराल में भाटो का, इन दोनों का बहुत बड़ा रोल होता है। क्या रोल रहने वाला है नाटो का? ये बना तो एक संगठन जो है एक क्षेत्र विशेष के लिए है, लेकिन ये विश्व में क्या भूमिका निभा सकता है इसकी हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। और जब किसी संगठन को आप पढ़ते हैं तो सबसे पहले आपको इसका डिवीजन जो है पता होना चाहिए। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है, इसकी ज्योग्राफी के आधार पे इसका वर्गीकरण जो हम कर रहे हैं, इसके भूगोल के आधार पे, इसीलिए इसको जियोपॉलिटिक्स भी कहा जाता है। अलग अलग क्षेत्र में होने वाली राजनीति जियोपॉलिटिक्स, या जब हम कक्षा बारहवीं के एनसीईआरटी में हम देखेंगे वहां पर एक पार्ट आता है पॉलिटी में, समकालीन विश्व में राजनीति। तो इन सब चीजों को आपको समझना पड़ता है। जैसे संस्था जो होगी वो एक हो सकती है आपकी रीजनल, बोले तो सर क्षेत्रीय, एक क्षेत्र विशेष के लिए बनाई जाती है, और एक जो संस्था है वो हो सकती है ग्लोबल, यानी कि वैश्विक। इसमें क्षेत्र विशेष का कंट्रीब्यूशन नहीं होगा। बोले सर कैसे, जरा समझाएं, आपकी बात तो हमारे पल्ले नहीं पड़ी। बिल्कुल बताते हैं, ध्यान से देखना। क्षेत्रीय का मतलब हम क्या बोल रहे हैं यहां पे, जैसे कोई भी संस्था है जो क्षेत्र विशेष के लिए, जैसे सार्क की आप बात कर लीजिए, ये दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय संगठन होता है, सहयोग समूह होता है। आप आसियान की बात कर लीजिए, ये आपका साउथ ईस्ट एशियन नेशंस का ग्रुप होता है, यानी कि दक्षिण पूर्वी एशियाई जो देश हैं उनका एक समूह होता है। नाटो की आप बात कर लीजिए, ये भी एक क्षेत्र विशेष के लिए, नॉर्थ अटलांटिक नाम ही है ना इसके में कि एन ए का मतलब होता है नॉर्थ अटलांटिक, तो अटलांटिक ओशन जो है उसका ऊपर वाला हिस्सा, उत्तरी हिस्सा, उसके अंतर्गत आने वाले जो दो आपके बड़े रीजन्स होंगे, यानी कि दो बड़े कॉन्टिनेंट वाले क्षेत्र है, उत्तर अमेरिका और यूरोप, उसके सभी देश नहीं, कुछ देश, ठीक है ना, तो यूरोप के कुछ देश और आपके उत्तर अमेरिका के मैक्सिमम है, सभी नहीं है, मैक्सिमम देश है, राइट। तो ये सब किसी क्षेत्र विशेष के लिए इसको बनाया गया है। ईयू, यूरोपियन यूनियन, ये किसी क्षेत्र विशेष के लिए इसको बनाया गया है। अब जो वैश्विक स्तर पर है, इनका उद्देश्य भी कुछ अलग रहता है, लेकिन इसमें क्षेत्र का ध्यान नहीं रखते, इसमें ऑल ओवर वर्ल्ड से कहीं से भी हम उठा सकते हैं। जैसे क्वाड की हमने बात कर ली, Q U A D quad, हालांकि यहां पर भी अगर आप देखेंगे तो एक विशेष रूप से आपका एशिया पैसिफिक रीजन को कॉन्सेंट्रेट किया गया है, फिर भी एशिया पैसिफिक के सभी देश तो नहीं है ना यहां पर, ठीक, इसलिए अपवाद स्वरूप आपको इसमें ग्लोबल में लेना पड़ता है। दूसरा अगर यहां पर हम बात कर लेते हैं, जैसे कि आई टू you to की आप बात कर लीजिए, इसमें इजराइल है, आपका इंडिया है, अमेरिका है, यूएई है, राइट। इसके अलावा आप बात कर लीजिए ओपेक की, आप बात कर लीजिए, यहां पर भी आपके ऑयल सप्लायर जो कंट्रीज होते हैं, यानी कि जितने भी आपके पेट्रोलियम एक्सपोर्ट आपके नेशंस होते हैं, ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, उसके यहां पे शामिल किया जाता है। इसमें भी देखेंगे भाई कोई देश अमेरिका के हैं, कोई आपके अफ्रीका से हैं, कोई जो देश है वो आपका एशिया से है, तो ऐसा इसमें कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है ना। जी ट्वेंटी को ले लीजिए आप, ये तो पूरा ग्लोबल है। ब्रिक्स को ले लीजिए आप, अलग अलग कॉन्टिनेंट, अलग अलग महाद्वीप से। तो ऐसे हमने यहां पर, क्योंकि ये समझना आपके लिए आवश्यक है, जब आप किसी चीज को पढ़ते हैं, जब उसके बारे में आप लिखेंगे, जब उनकी विशेषताएं लिखेंगे, जब उनके आ, कुछ लिमिटेशंस लिखेंगे, जो भी चीजें आपको वहां पर पढ़नी होंगी, उद्देश्य, लक्ष्य एंड ऑल, तो आपको पहले समझना पड़ेगा कि वो संस्था, वो ऑर्गेनाइजेशन एक्चुअली किस पर आधारित है, क्या क्षेत्रीय विशेष है या ग्लोबल है। इसके बाद आपको यह भी बताना है कि सर ये विशेष रूप से किस उद्देश्य की पूर्ति के लिए बनाया गया है, तो एक अलग आप डिवीजन देख सकते हैं, उद्देश्य, ऑब्जेक्टिव, उद्देश्य, ऑब्जेक्टिव। तो यहां पर आप देखेंगे फॉर एग्जांपल, जैसे कि सार्क का जो है ये एक क्षेत्रीय सहयोग संगठन है, इसमें कुछ चीजें जैसे कि संस्कृति आपको देखने को मिलेगी, आपको कृषि देखने को मिलेगी, ठीक है, शिक्षा देखने को मिलेगा यहां पर, ठीक। तो ये अलग अलग यहां पर उद्देश्य, सैन्य नहीं होगा। सैन्य की अगर मैं बात करता हूं तो ये जैसे कि हो सकता है ये सुरक्षा संगठन है, ये ये सिक्योरिटी से रिलेटेड है, ये ये नाटो जो दिख रहा है ये सुरक्षा संगठन है, ये किससे संबंधित है, ये आपका सिक्योरिटी से रिलेटेड है। ईयू जो है ये प्योर आपका इकोनॉमिक कॉपरेशन है, मतलब ये आर्थिक, आर्थिक। जी ट्वेंटी, ब्रिक्स, ये सब के सब मैक्सिमम किससे संबंधित है, ये आपके सब के सब आर्थिक सहयोग संगठन है, याद रखना, गॉट it. तो आपको यह भी पता होना चाहिए कि अलग अलग संगठन जो है ये आपके ज्योग्राफी के आधार पे हमने अलग करा, इसको इसके आधार पे हमने अलग करा। बेसिक जो पर्पस है, मेन पर्पस है, मुख्य उद्देश्य है, वो क्या है। जैसे यहां पर भी आपको देखने को लगे, इसमें भी बहुत सारी चीजें लाइक पर्यटन मिलेगा, टूरिज्म मिलेगा आपको, यहां पर टेक्नोलॉजी मिल जाएगा, तकनीकी मिलेगा, ठीक है ना। आपको यहां पर आ, जल से संबंधित चीजें मिलेंगी, ऊर्जा मिलेंगी, ठीक है ना, इन सब चीजों पर। तो कहीं ना कहीं ये भी आर्थिक एक प्रकार का संगठन है, क्योंकि ये सारी चीजें अपन आर्थिक के अंतर्गत पढ़ते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि ये सब जो बनाया गया है वो क्यों बनाया गया है, क्या इसके प्राइमरी आपके उद्देश्य है, मेजर जो उद्देश्य है वो चीजें।
सबसे पहले हम यहां पर देख लेते हैं नाटो के बारे में हम बात करेंगे तो <clears throat> आपको अगेन एक रूपरेखा, एक फ्रेमिंग आपको यहां पर बनानी पड़ेगी। और ये मैं हमेशा से कहते आ रहा हूं, this is most important thing that you have to do before any answer writing. मतलब आप Mains में भी आप करिए, जहां पर आप आंसर लिख रहे हैं वहां पर भी करिए, और आप अपने नोटबुक में जहां पर आप इसको लिखने वाले हैं वहां पर तो करना ही करना है। यदि ये लॉन्ग आंसर में आता है तब डेफिनेटली करें, क्योंकि आपके पास मुझे नहीं लगता कि इतना सारा कंटेंट आपके पास रेडी होगा, नहीं भी होगा तो एटलीस्ट ये आपको हेल्पफुल करेगा। तो नाटो में क्या क्या लिखना है अपने को देखना है कि भाई ये नाटो जो है, सबसे पहले आप इसको देखेंगे कि क्या है, फुल फॉर्म क्या है, यानी कि इसमें हमेशा आप फुल फॉर्म के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। फिर नाटो का इतिहास भाई क्यों बना, <coughs> नाटो का हेडक्वार्टर एचक्यू, जैसे पीएचक्यू होता है वैसा इसका भी हेड, देखिए हेडक्वार्टर सबका हो जरूरी नहीं है, हेडक्वार्टर सबका हो ये जरूरी नहीं है, बट जिनका है उसको तो आपको लिखना पड़ेगा, राइट। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट हो जाएगा आपका, ये फ्रेमिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है, इसको आपने देखा होगा मोस्ट ऑफ the cases में। मतलब इतिहास का मतलब है कि कैसे आया या क्यों आया, क्यों सृजन हुआ, नाटो का सृजन क्यों हुआ, ये बैकग्राउंड के यहां पर हम बात करते हैं। हेडक्वार्टर देख लिया, फिर हम देखेंगे सदस्य देश, मेंबर कंट्रीज, सदस्य देश, मेंबर कंट्रीज। उसके बाद उद्देश्य में भी चले जाएंगे यहीं पर, हालांकि उद्देश्य यहां से भी आपको देखने को मिलेगा, आप यहां पर भी लिख सकते हैं, क्योंकि जब आप बताएंगे कि भाई इसका सृजन क्यों हुआ, ये क्यों आया, तो आप बताएंगे ना कि ऐसी ऐसी घटनाएं घटी, ऐसी ऐसी चीजें हुई, ये चीजें हो रही थी, तो उस दौरान ऐसी आवश्यकता महसूस करेगी, इसलिए इसको लेकर आया गया, तो आप वहां पर बता सकते हैं, ठीक है ना। आप उद्देश्य को यहां पर भी आप लिख सकते हैं, ठीक। इसके बाद हम यहां पर चलेंगे रिसेंट एक्टिविटी में जो भी चीजें रहेंगी या इनके कुछ नियम जो रहेंगे, इनके कुछ अनुच्छेद हैं, पूरे तो नहीं लेकिन जो महत्वपूर्ण अनुच्छेद है, अनुच्छेद 5 जो है इसका, ये संविधान का नहीं है ना, इसका अनुच्छेद 5 है। इसमें भी बहुत सारे आर्टिकल्स होते हैं, कोई भी रूल बुक, कोई भी नियमावली, कोई भी किताब आती है तो हमेशा आपको वहां पे आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे। यहां पर भी इनके आर्टिकल्स या इनके कुछ शेड्यूल्स आपको मिलेंगे, जरूर मिलेंगे। जैसे आप वन्यजीव प्राणी संरक्षण अधिनियम पे जाए, वहां पर भी आपको अनुसूची आपको देखने को मिलती है। तो ऐसा नहीं कि केवल आप संविधान में अनुसूची और अनुच्छेद पढ़ते हैं, आप यहां पर भी अनुसूचियां या अनुच्छेद पढ़ेंगे। तो इसमें शेड्यूल 5 आप जरूर लिखिएगा, बहुत बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। फिर आप यहां पर करंट, ये करंट जो आपका सिग्निफिकेंस होगा, करंट इवेंट होगा, current affairs से संबंधित जो चीजें होंगी आपको इसको जरूर से जोड़ना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा। तो मोटा मोटी one two three four five six seven, <coughs> कोई एक आध आठ यहीं से और का हो जाएगा, सात से आठ पॉइंट यदि आपके पास हैं तो आप मान के चले कि आपका जो प्रश्न है लॉन्ग आंसर के लिए आठ नंबर या दस नंबर के लिए परफेक्ट हो जाता है, आपके पास रेडी हो जाता है, ठीक है ना। क्योंकि देखिए यहाँ पर आप एक एक डेढ़ डेढ़ दो दो लाइन में भी लिखते हो तो आपके पास सोलह लाइन वैसी हो जाती है, और मुझे नहीं लगता कि चलो एक हाथ में एक एक लाइन आएगा, बाकियों में तो आपको दो से तीन लाइन यूज करना ही पड़ेगा। तो अल्टीमेटली अगर मैं मिला भी लूं तो आपके पास बारह से तेरह लाइन का कंटेंट बहुत आराम से रेडी हो जाता है यदि आपकी फ्रेमिंग स्ट्रांग है। और वैसे भी आपने ये चीज अगर बना दी तो आधा लगभग आपका ten to twenty percent area ये भी कवर कर लेता, तो उससे आपका आंसर जो है बहुत अच्छा दिखने लगता है। और ऐसे में समझना कि सर ऐसे लिखूंगा तो मुझे नंबर नहीं यार क्यों काटेगा, वो और अच्छा लगेगा कि हाँ आपने ये चीजें बनाई, ये चीजें करी करके, तो आप सिक्वेंसिंग में यहां पर आप बता सकते हैं। नाटो फुल फॉर्म क्या है, तो आप सबसे पहले बता दीजिएगा नॉर्थ अटलांटिक, नॉर्थ अटलांटिक या Atlantic treaty organisation, treaty organisation. Hindi वाले बच्चे भी आप इसको चाहे तो देवनागरी भाषा में लिख लें, क्योंकि आ, क्या होता है ना, जैसे जब आपको इसका हिंदी पूर्ण रूप लिखना होगा तो जरूरी नहीं कि आपको आ, हिंदी में जैसे कि उत्तरी अटलांटिक संधि सहयोग संगठन वैसा लिखने की आवश्यकता नहीं है, या फिर जैसे सार्क की जब हम बात करें तो वहां पर दक्षिण क्षेत्रीय सहयोग संगठन ऐसा लिखने की आवश्यकता आपको नहीं है, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय ऐसा लिखने की आवश्यकता नहीं है। आप सिंपल उसको South Asian Association for Regional Cooperation, English, Hindi में भी साउथ सरोता का सा, उल्लू का ऊ, थन का था, ऐसा आप उसको लिख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि इंग्लिश का याद रखना आपके लिए आवश्यक है। हिंदी में लिख रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, कोई इश्यूज नहीं है, राइट। तो आपने यहाँ पे लिख लिया फुल फॉर्म। <coughs> कब बना, देखिए क्या है मैं आप कब है तो ये सारी चीजें इसमें आ जाती है ना, कब भी आप यहां पर लिखेंगे, फिर उसके इतिहास एंड ऑल उसकी सारी की चीजें। तो कब बना था भाई ये, नाइनटीन फोर्टी एट, उन्नीस सौ अड़तालीस, अप्रैल नाइनटीन फोर्टी एट, उन्नीस सौ अड़तालीस में इसका गठन हुआ। अब क्यों हुआ उसकी कहानी हम लोग यहां पर चर्चा कर लेते हैं, क्यों इसकी आवश्यकता पड़ी। उसके पहले एक बार आप वापस से मैप देख लीजिएगा, यहां पर आपको मैप जो है वो नजर आ रहा है। ये जो हिस्सा इधर जो तुमको दिखेगा, ये जो क्षेत्र है, है ना, ये तुम्हारा यूएसए, और इधर कौन है, कनाडा, यूएसए और कनाडा। ये वाला जो हिस्सा है, बीच का जो हिस्सा दिख रहा है, यही कौन सा तुम्हारा, ये जो हिस्सा नजर आ रहा है ये यही है तुम्हारा भू <coughs> सॉरी भूमध्य सागर इधर है, अटलांटिक, अटलांटिक। और कौन सा अटलांटिक, नॉर्थ अटलांटिक, मतलब उत्तरी अटलांटिक।
उत्तरी अटलांटिक सागर, महासागर, ठीक है। अब इन दोनों के बीच इधर अमेरिका और कनाडा है और इधर आपके यूरोपियन नेशंस हैं। यूरोपीय कंट्री में सभी नहीं है, कुछ कुछ एक्सेप्शनल्स हैं, बड़ी कंट्रीज में आपको यहां पर बताऊंगा, फिलहाल यहां पे हम चलते हैं। तो इन सभी को ध्यान में रखते हुए अमेरिका ने कहा या अमेरिका ने सोचा, कहेगा क्या, सोचेगा कि भाई 1945 के बाद जब द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हुआ, ध्यान से समझिएगा ना, मैंने लोकेशंस पहले इसीलिए बता दिया आप लोगों को ताकि आपके दिमाग में आपकी मैपिंग में रहे, नहीं भी है तो आप एक बार मैप निकाल लीजिए और देख लीजिएगा। इधर आपका उत्तरी अमेरिका, नीचे दक्षिण अमेरिका, दक्षिण अमेरिका से इसको कोई लेने देने नहीं है। उत्तरी अमेरिका में भी मैक्सिको से इसको कोई लेने देने नहीं, क्योंकि मैक्सिको छोटा देश है। <coughs> यूएसए है और कनाडा है। कनाडा के रहने के पीछे भी कहानी, उसको भी हम चर्चा करेंगे। फिलहाल यूएसए अकेले नहीं है यहां पर, उन्होंने पूरे यूरोपीय देशों को ले रखा है। नाटो नाम क्यों दिया मैंने भी बता दिया। इस अटलांटिक ओशन के इधर और इधर वाले देश मिलकर एक सैन्य संगठन का निर्माण करते हैं 1948। विशेष रूप से इसमें भी पश्चिमी यूरोप, याद रखना यूरोप के भी दो पार्ट होते हैं। इधर वाला जो क्षेत्र दिख रहा है ये वाला, इसको वेस्टर्न यूरोप कहते हैं, और इधर वाला जो क्षेत्र दिख रहा है इसको हम ईस्टर्न यूरोप कहते हैं, याद रखना। शुरुआत में आपके वेस्टर्न यूरोप के देश ही ज्यादा थे, ईस्टर्न यूरोप वाले देश वहां पे ऐड नहीं हुए थे स्टार्टिंग में, याद रखना। केवल 12 सदस्य जब जुड़े हुए थे दो यहां से, बाकी ये सब के सब सदस्य नहीं थे, बहुत कम मेंबर्स आपको देखने को मिलेंगे। अभी तो इनकी संख्या जो है 32 हो चुकी है, 32 हो चुकी है, ठीक है। तो जब आधे से भी कम थे इनके मेंबर्स, तो ज्यादातर जो देश थे वो वेस्टर्न यूरोप वाले देश यहां पर हुआ करते थे। अब समझिएगा क्यों, क्या, कैसे कहानी। 1945 में जब द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हुआ, उसके बाद विश्व जो है दो गुटों में, दो धड़ों में बढ़ गया। एक जो धड़ा, एक जो ग्रुप था उसको हमने जाना था रशियन फेडरेशन वाला, यानी कि जिसको यूएसएसआर के रूप में जाना जाता था, और बाद में लेटर ऑन 91 के आते आते वो और 14-15 देशों में टूट जाते हैं, जिसको हम सीआईएस के रूप में जानते हैं। अभी के समय के वर्तमान की जितने भी आप यहाँ पर देखते हैं ना, जैसे कि यूक्रेन है, बेलारूस है, ये लताफिया, लिथुआनिया एंड ऑल, नीचे आपको और बहुत सारे कजाकिस्तान एंड ऑल, जितने भी आपको देखने को मिलेंगे सब के सब रशिया के पार्ट हुआ करते थे। कहानी ये है कि दो हमारे पास एक वैश्व ग्रुप क्रिएट हो चुके थे, बन चुके थे, एक अमेरिका और एक आपका रशिया। इसी में एक और चीज जो आपने सुना होगा, जो आपने पढ़ा होगा और जो आपका पेपर में भी आपको पूछा गया है, ठीक है, एनएएम यानी कि नॉन अलाइनमेंट ग्रुप, तो सॉरी नॉन अलाइनमेंट आपका मोमेंट। तो हम इंडियंस जो लोग थे, नेहरू जी उस समय जो हमारे प्रधानमंत्री थे, उन्होंने कहा कि भाई हमको इनके साथ जाने की आवश्यकता नहीं है, हम एक तीसरे नए ग्रुप की या एक नए मोर्चे की हम यहाँ पे शुरुआत करते हैं और उसकी अवधारणा को हम एक बल देते हैं। तो हम तो अलग हो गए। अब ऐसे लोग जो अमेरिका के समर्थन में थे, क्योंकि किसी न किसी के समर्थन में तो हमको जाना था, तो ऐसे लोग जो अमेरिका के समर्थन में थे, या मैं यूं कहूं ऐसे लोग या ऐसे देश जिसको अमेरिका अपने समर्थन जुटा पाने में आपका सफलता हासिल किया, ये दो प्रकार की चीजें समझ रहे हैं आप। तो ऐसे जो देश जो अमेरिका के फेवर में चले गए वो ये वाले देश थे, ये सारे के सारे देश थे जिसको पश्चिमी यूरोप के अंतर्गत हमने देखा।
फिर ऐसे जो देश जो अभी न्यूट्रल थे, अभी किसी के साथ नहीं थे, या यूं कहें कि वो खुद रशिया के हिस्सा हुआ करते थे, याद रखना ये सब के सब किसके हिस्सा थे, रशिया के पहले हिस्सा थे, मैं फिर से बता दूं आपको, राइट। और उस दौरान अमेरिका ने एक ऐसी चाल चली, उन्होंने कहा कि देखो भाई ऐसा है कि तुम जो है ना रशिया के बिल्कुल नजदीक हो, रशिया तुम पे कभी भी और कैसे भी अटैक कर सकता है। क्यों? क्योंकि तुम रशिया के डायरेक्ट कांटेक्ट में हो। आप इसको इस प्रकार समझना कि भाई आप एक कॉलोनी में रहते हो, मान लेते कोई भी एक कॉलोनी है, कॉलोनी ए है और ये कॉलोनी बी है, ध्यान से समझिएगा, ये कॉलोनी ए है, यहां पे बहुत सारे लोग हैं, one two three, one two three four five ऐसा, और यहां पर एक और है, ये कॉलोनी बी है, और यहां पर हम ले लेते हैं कोई है, फॉर एग्जांपल यहां पर ले लीजिए आप इसको, आई ले लीजिए इसको, आप इसको जेड ले लीजिए, जो भी आप लेना है ले लीजिए, ठीक है। अब कॉलोनी ए में बहुत सारे लोग रह रहे हैं, कॉलोनी बी में भी बहुत सारे लोग रह रहे हैं। ये जो आई और जे है ना, इनमें से आई बहुत शातिर है और ये कहता है, वन को जाके कहता है कि भाई सुन, तू ना मेरे साथ संगठन बना ले, मेरे साथ जुड़ जा, मैं बहुत पावरफुल हूं और मैं जो है ना देख तेरा भाई जो है, क्योंकि दो ऑलरेडी इसके साथ जुड़ा हुआ है, तीन इसके साथ ऑलरेडी जुड़ा हुआ है, बोलते देख दो और तीन तो मेरे फेवर में ऑलरेडी हैं, तो एक तो फायदा तुमको मिल जाएगा, दूसरा हम लोग सब इंग्लिश भाषी लोग हैं, हम लोग इंग्लिश बोलते हैं, तुम लोग भी इंग्लिश बोलते हो, हमारी भाषाएं भी लगभग सेम है, तुम लोग भी फ्रेंच बोलते हो, हमारे भी बहुत सारे लोग फ्रेंच बोलते हैं, स्पेनिश एंड ऑल, तो लगभग इस प्रकार की भाषाएं बोली जाती हैं, ठीक है। दूसरा यह है कि ये दोनों मेरे ऑलरेडी मेंबर जुड़े हुए हैं, तुम भी जुड़ जाओ, क्योंकि जो चार जो है ना, चार मतलब यहां का रशिया है, ये तुम लोगों को कभी भी समाप्त कर सकता है, तुम लोग के ऊपर कभी भी अटैक कर सकते हो, क्योंकि तुम लोग छोटे देश हो। कुछ लोगों को बात हजम हुई, कुछ लोगों को हजम नहीं हुई, जिनको हजम हुई वो अमेरिका के साथ हो लिए। 48 तक ये जो है एक ग्रुप बन चुका था, ये ज्यादा लोग नहीं थे, मैंने बताया 12 लोग शामिल थे। तो अमेरिका ने एक प्रकार से डर दिखाया उनको कि भाई आप हमारे साथ आ जाएं और भविष्य में कभी भी जब रशिया आप पे अटैक करेगा तो हम आपका समर्थन करेंगे, हम आपका साथ देंगे। बोले कैसे? तो मैं इसी पर अभी आने वाला हूं। आर्टिकल 5 की हम लोग चर्चा यहां पर करने वाले, आर्टिकल 5 में क्या चीज होने वाली इसकी बात यहां पर मैं आपको बताने वाला हूं, ठीक है। कहानी को कंटिन्यू करते हैं धीरे धीरे धीरे। अब देखा इन्होंने कि हाँ यार सही बात है, ये देश यहां पर धीरे धीरे जुड़ने लगे। 91 तक सब चीज बढ़िया चल रहा था, 91 तक कोई ज्यादा प्रॉब्लम नहीं हुई थी, इक्यानवे तक। ये कहानी जो है 48 से शुरू हो चुकी थी, 48 से 40 साल ठीक ठाक अच्छे खासे आपके बीत चुके थे। 91 तक कुछ खास दिक्कत नहीं था। इक्यानवे के दौरान हुआ यूं कि ध्यान से समझना, 90 के दशक में लिख सकते हैं चाहे तो, तो उस दौरान यहां पर जो जर्मनी आप देख पा रहे, तो जो जर्मनी हुआ करता था ना बेटा, वो एक्चुअली दो पार्ट में थे। जैसे सूडान आप देखिएगा, एक सूडान मिलता है, एक साउथ सूडान मिलता है आपको, दो सूडान मिलता है। कोरिया आप देखेंगे, नॉर्थ कोरिया अलग देश है, साउथ कोरिया अलग देश है, अलग हुए। जर्मनी भी वैसे अलग हुआ करता था, वेस्ट जर्मनी अलग था, पश्चिमी जर्मनी अलग था, पूर्वी जर्मनी वो अलग था, दो अलग जर्मनी हुआ करते थे। अभी के केसेस में जो आप जर्मनी देख रहे हैं वो यूनाइटेड है। मतलब आप ये मान के चलिए जैसे कि भारत और पाकिस्तान दो अलग देश अभी हैं, सैंतालीस के पहले दोनों एक देश हुआ करते थे।
वैसी अभी उल्टा केस है, जर्मनी जो है दो अलग अलग देश हुआ करता था, ईस्ट जर्मनी अलग, वेस्ट जर्मनी अलग, और बाद में नब्बे के दशक में दोनों देश यूनाइट। बर्लिन की दीवार आपने सुनी होगी, दीवार गिरा दी जाती है। आपने एक एड देखा होगा ना कि भाई ये दीवार टूटती क्यों नहीं करके, <laughs> तो वो दीवार जो है टूट जाती है, बर्लिन की दीवार टूट जाती है और उसके बाद जो है दोनों देश यूनाइट हो जाते हैं। ये बहुत स्ट्रांग और एक पॉजिटिव मैसेज ये जाता है, भले किसी ने किया हो, लेकिन एक मैसेज यह जाता है कि देखो भाई कि हम समर्थित लोग थे, हम जो है एक प्रकार से संगठित लोग हैं और कहीं ना कहीं हमारी सहायता की गई है उस देश के द्वारा। भले ये भाई साहब बैठ के कुछ नहीं खैरी चबाते रहो, भले कुछ मत करे, भले कुछ मत करे, लेकिन मैसेज तो ये, जैसे होता है ना जनरली आपने देखा होगा आ, गौतम गंभीर <laughs> एलिगेशन, एलिगेशन नहीं बोलना चाहिए, बोलते हैं ना कि भाई एक छक्के ने हमको वर्ल्ड कप नहीं जिताया था, एक छक्के ने हमें वर्ल्ड कप नहीं दिलाया था। लास्ट में जब धोनी सिक्स मारते तो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि that massive six and we won the world, ठीक है, अच्छी बात है, ओके, बट उनका ये कहना है कि भाई एक व्यक्ति से नहीं जीतते हम जो है, लाइक पूरी टीम खेलती है, सबका मेहनत हो तो उसके बाद ही हम इस चीज को कर पाते हैं। बट ठीक है, क्रेडिट जनरली कैप्टन को जाता है, जब जीतता है तो भी और जब हारता है तो भी। सेम यहां पर नेता जो बन रहा है या नेता जो बना था वो कौन था, वो तुम्हारा यूएसए था, और यूएस को ही कहीं ना कहीं बाकी यहां के जो जर्मन के अलावा बाकी जो देश थे उनको ऐसा लगा कि यार कहीं ना कहीं भाई उसके में तो पावर है, उस बंदे ने हमको जोड़ा है एंड ऑल। अब ये बात अच्छी खासी फैली और इसी दौरान धीरे धीरे ये जो देश होते हैं ये भी क्या होने लगते हैं, अब इनसे अलग हो जाते हैं। रशिया की जो पार्ट हुआ करते थे, देखिए इस सारे के सारे जो नेशंस है ये सब के सब कभी रशिया का पार्ट हुआ करते थे, ये सब हट जाते हैं और स्वतंत्र देशों का एक समूह बनता है नब्बे के दशक में, जिसको हमने कहा सीआईएस के रूप में जाना जाता है। किसके रूप में? सीआईएस के रूप में जिसको जाना जाता है। सीआईएस पे भी क्वेश्चन आ सकता है, कौन थे क्या थे, रशिया से हटके अलग बनते हैं। अब कहानी फिर धीरे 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 आगे बढ़ती है, इन लोग जुड़ते हैं, सॉरी टूटते हैं और नाटो के सदस्य बनते चले जाते हैं। धीरे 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 ये लोग नाटो के मेंबर बनते चले जाते हैं, धीरे धीरे इन लोग सबके सब नाटो के मेंबर बनते चले जाते हैं। असली कहानी आपको यहां पर मिलेगी बेटा, याद रखना। असली कहानी क्या होता है, नॉर्वे यहां पर जो नजर आ रहा है, ये तीन नेशंस के नाम आप जरूर याद रखिएगा। ये नॉर्वे है, यहां पर आपको देखने को मिलेगा स्वीडन मिलेगा, ये स्वीडन है, स्वीडन, और ये आपको मिल जाएगा फिनलैंड। क्या क्या बताने, फिनलैंड, स्वीडन और नॉर्वे। नीचे आपका डेनमार्क, ये खैर ये थोड़ा नीचे है, बट ये चार आपके नेशंस ऊपर के तीन ये फिंगर्स आप हमेशा याद रखना, इसलिए याद रखना क्योंकि यही जो तीन नेशन है जनरली आप किसी भी इंडेक्सेस में देखिएगा, किसी भी सूचकांक में ये नंबर वन पे होते हैं, टॉप में होते हैं हमेशा, ठीक। सो नॉर्वे, स्वीडन और फिनलैंड, ये जो तीनों के तीनों जो देश हैं, इनमें नॉर्वे ही शुरू से बना है, स्टार्टिंग से 1948 से इसका सदस्य रहा है, जबकि ये दोनों देश अभी एक तेईस में और एक चौबीस में अभी बने, सबसे रिसेंट मेंबर है, सबसे नए मेंबर है कौन, ये दोनों। तो ये दोनों जो दोनों देश है ना, उस समय मेंबर नहीं हुआ करते थे।
अच्छा एक और चीज, ये नॉर्वे जो है ना, ये यूरोपियन मेंबर्स, यूरोपियन यूनियन का सदस्य नहीं है। बोलते भाई मेरे को ईयू का मेंबर नहीं बनना है, मेरे को तो भाई बस बिंदास रहना है, किसका मुझे बनना है, नाटो का सदस्य रहना है। ये दोनों जबकि ईयू के मेंबर थे, नाटो के सदस्य नहीं थे, लेकिन अब ये दोनों के मेंबर बन चुके हैं, नाटो के भी और आपके ईयू के भी। तो कहानी कुछ ऐसी थी कि ये आपके बाल्टिक नेशन, बाल्टिक में तीन नेशन आते हैं बेटा, याद रखना। ये सब क्यों? क्योंकि इसको बाल्टिक सागर कहा जाता है। देखिए छोटी छोटी चीजें आपको याद रखनी पड़ेगी, बचपन में आपको इसलिए पढ़ाया जाता है, ऐसा नहीं कि ये सब एकदम नए, बहुत सारे बचपन थे और सर ये सब क्या क्या वर्ड यूज कर रहे हो सर, अरे भाई ये तो मेरे ऊपर से जा रहा है। अरे क्यों, बचपन में पढ़े हो भाई, किताबें क्लासेस उठा के देखो। ये बात की बात थी कि उस समय आपने सीरियस इसको नहीं पढ़ा था, लेकिन ये आपके सिलेबस में था, बिल्कुल था। आप जाके देखें कक्षा दसवीं, मुझे नहीं लगता कि कोई बच्चा यहां पर कक्षा दसवीं नहीं पढ़ा होगा, हर कोई कक्षा दसवीं पढ़ा है और कक्षा दसवीं तक की किताब में सब आपको देखने को मिलेगा। और नहीं भी मिलता तो ठीक है ना भाई, मिलेगा ये तो तय है, ये गारंटेड है, ये मैं बता रहा हूं, पढ़ा है ये भी गारंटेड है, भले आपको याद नहीं होगा, फिर भी मैं मान लेता हूं कि आपने सपोज नहीं पढ़ा है, सपोज नहीं पढ़ा है, ये सपोज आपके सिलेबस में नहीं है, सपोज ना है, ये मेरे को पता है, फिर भी आप जाके पढ़ें। भाई एक चीज बताओ मुझे, आप लोग बोलते हैं सर छत्तीसगढ़ आसान है, छत्तीसगढ़ ऐसा है, छत्तीसगढ़ ऐसा है, हमको जल्दी होता है। छत्तीसगढ़ कब पढ़े थे आप बताओ जरा मुझे। एक किसी जमाने में एक टाइम पे हमारा छत्तीसगढ़ या हमारे छत्तीसगढ़ के समथिंग कुछ आता था, उसमें उतना ज्यादा डिटेल नहीं था। छत्तीसगढ़ को तो आप अब पढ़ते हो जब आपको किसी एग्जाम की तैयारी करनी है, तब तब तो आप नहीं बोलते, तब तो आपको लगता है अरे सर हाँ ये तो आसान है सर, ये तो ऐसा ये तो वैसा है। भाई इसलिए क्योंकि आप यहां रहते हैं, आप यहां की चीजों को देखते हैं, सुनते हैं, समझते हैं, इसलिए वो आपको आसान लगने लगता है। और वो चीज जिसको आपने पहले पढ़ रखा है, जिसको पढ़ के आज आप कक्षा आठवीं नौवीं दसवीं आप पढ़े हैं, आप उस चीज को आज आपको हार्ड लगता है। रीजन is that क्योंकि आपने इसको छह साल आठ साल दस साल पीछे छोड़ दिया है। तो रियलिटी तो एक्सेप्ट करना पड़ेगा। सागरों के नाम मैं बता रहा हूं, 90% बच्चे लोगों को नहीं पता होगा कि सर यस इसको हमने अटलांटिक बोला, सर ये हमारे पास भूमध्य सागर है, सर यहां पर हमारे पास जो है वो रेड सी नीचे आपको देखने को मिलेगा, लाल सागर, हालांकि यहाँ पे मैप में नहीं है ना, सर यहाँ पे हमको काला सागर, सर यहाँ पे हमको अरल सागर, उधर हम चाइना में जाएंगे तो साउथ चाइना सी हमको देखने को मिलेगा। नहीं पता है, लेकिन पढ़े हैं, सब पढ़े हैं और सब पढ़ना पड़ेगा, एक दिन में तो नहीं लेकिन धीरे धीरे करना पड़ेगा। आइए कहानी वापस आते हैं। तो ये आपको बाल्टिक नेशन जो नजर आ, सॉरी बाल्टिक सागर है, उसके पास जो तीन आपके देश हैं, ये काफी डेंजरस, रशिया के लिए खतरनाक, लताविया, लिथुआनिया और आपका एस्टोनिया, ये तीनों के तीनों जो देश हैं ये भी नाटो के सदस्य बन जाते हैं। कुछ एक आध को छोड़ के बाकी के लोग नाटो के सदस्य नहीं बनते हैं। अब कहानी जो शुरू होती है यूक्रेन के नाटो की सदस्यता लेने की बात। यूक्रेन ने जैसे ही इस बात को छेड़ा या जैसे ही इसके आभास लगे तो रशिया ने और पुरानी चीजों को खोदते हुए क्या कर दिया, इस पे अटैक करना शुरू किया। वैसे भी क्रीमिया को इन्होंने पहले ही एनेक्स कर लिया था, क्रीमिया। और यही कारण था कि इसको जी एट से हटा के फिर जी सेवन हो चुका था, ये रशिया को वहां से हटा दिया गया था। तो कहानी कुछ ऐसी थी कि पहले जो चर्चा में आया रशिया द्वारा यूक्रेन पे आक्रमण, कहीं ना कहीं उसकी पृष्ठभूमि बताई गई कि वो नाटो का सदस्य बनना चाहता है। आप बोलोगे सर रशिया को क्या प्रॉब्लम है, बनने दो ना भाई, मतलब अगर यहां के लोग जो है मेरे मेंबर्स मर रहे या मेरे ग्रुप में ऐड हो रहे तो इसको क्या समस्या, समस्या इसको इसलिए है क्योंकि कल के डेट में सब के सब नाटो के मेंबर बन गए और ऐसी कुछ स्थिति हुई कि लड़ाई वड़ाई कुछ करना पड़ा या कुछ हुआ तो अमेरिका सीधा सीधा उसको दबोच देगा रशिया को। राजनैतिक रूप से दूर के लोगों के साथ इनका रिश्ते बनाना कहीं ना कहीं रशिया को सही नहीं लग रहा है। ये बात की बात है कि इसमें हम क्या देखें क्या ना देखें। तो कहानी कुछ ऐसी थी और इस प्रकार से इसको काउंटर करने के लिए इसमें एक सैन्य संगठन का निर्माण हुआ जिसको हमने नाटो के रूप में जाना। लेटर ऑन आप कह सकते हैं कि लेटेस्ट में स्वीडन और जो फिनलैंड है ये आपके दो देश हैं जो हाल ही में इसके सदस्य बने हैं। तो मॉरल ऑफ द स्टोरी यही है कि आपको यह बताना है कि पश्चिमी सॉरी अटलांटिक क्षेत्र में या इस क्षेत्र में रशिया के काउंटर के रूप में चूंकि दो बड़ी महाशक्ति का उदय हुआ था तो रशिया के काउंटर के रूप में जो है अमेरिका ने अपने समर्थित राष्ट्रों के साथ मिलकर एक सैन्य संगठन बनाया जिसका नाम नाटो रखा गया। शुरुआत में बारह सदस्य थे जिसमें विशेष रूप से पश्चिमी यूरोप के जो देश शामिल थे। धीरे धीरे इनकी सदस्य संख्या बढ़ती गई और आज इनकी संख्या बत्तीस हो चुकी है, जिसमें लेटेस्ट मेंबर के रूप में आपके दो देश हैं जो कि स्वीडन और फिनलैंड। इस प्रकार से अपने को आंसर यहां पे दो से चार लाइन जितना मैंने बोला उतने में यहां पे आपको कवर करना है। क्या है, क्यों इसका सृजन हुआ, ये चीजें हमने बता दी। इसका जो हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा बेल्जियम ब्रुसेल्स, ब्रुसेल्स <coughs> बेल्जियम जो है इसका हेडक्वार्टर है। सदस्य देश की हमने यहां पर बता दी, बत्तीस जो है यहां पे सदस्य देश है। उद्देश्य भी हमने यहां पर आपको बता दिया। अब यहां पर है अनुच्छेद पांच, this is very very important. बोले सर ऐसा क्या है अनुच्छेद पांच में, या ऐसा क्या चीज है जो अनुच्छेद पांच की आप जिक्र कर रहे हो और हमको करना चाहिए? तो आप बताना कि इसमें अनुच्छेद पांच इनका आर्टिकल फाइव यह कहता है अगर कोई दुश्मन कंट्री, कोई दुश्मन देश, कोई इनेमी कंट्री, कोई दुश्मन देश नाटो के किसी भी सदस्य पर हमला करता है, नाटो पर नहीं बोल रहा हूं, नाटो के किसी भी सदस्य पर, किसी भी देश पर हमला करता है, ऐसी स्थिति में नाटो के समर्थन से, यानी नाटो देश के समर्थन से हम उस देश पर काउंटर अटैक कर सकते हैं। काउंटर अटैक यानी कि उसके विरोध में हम अटैक कर सकते हैं। अनुच्छेद पांच क्या कहता है, यदि नाटो के किसी भी सदस्य देश पर किसी दुश्मन देश ने हमला किया, कोई भी दूसरा देश हो सकता है, जैसे आप यहां पर देखें, यहां पर आप नजर डालें, इधर से मान लेते कोई भी देश है जो इसका मेंबर नहीं है, नॉन नाटो के द्वारा, भाई नाटो का ही देश कोई दूसरे नाटो देश पे आक्रमण कर देगा तो ऐसा नहीं, कोई नॉन नाटो सदस्य द्वारा यदि नाटो के सदस्य देश पर हमला किया गया, ऐसी स्थिति में यह देश नाटो से गुहार लगाएगा, कहेगा कि भाई मुझ पर मेरी आ, प्रतिभा सॉरी मेरी प्रतिष्ठा पर हमला किया गया है, मेरी संप्रभुता पर हमला किया गया है, तो चलिए हम इसको मिलकर मारते हैं। यदि सभी सदस्य देश तैयार हो जाते हैं तब ऐसे कंडीशन में उस पर आक्रमण किया जाएगा। और ऐसा केवल एक बार हुआ है, ओनली वन। सोचिए कब, ओसामा बिन लादेन को जब मारा जाना था उस दौरान अमेरिका ने, अब देखो सिंपल सी बात है, अमेरिका तो यहां पे लीडर है, नेता है, नेतृत्व करता है, तो खुद ही बोलेगा कि भाई ये चीज क्यों ना हो करके। तो अमेरिका ने इस दौरान पहली बार इस आर्टिकल का उपयोग किया था और दुनिया में केवल एक ही बार हुआ है, पहली और आखिरी बार, ठीक है, वो कब, जब ओसामा बिन लादेन को मारा गया। वहीं दूसरी ओर अगर यहां पर हम बात करते हैं तो एक बार टर्की में भी ऐसी कुछ कहानी हुई थी और टर्की को इसके अनुच्छेद 5 के उपयोग के लिए अमेरिका ने बोल दिया हम नहीं, हम नहीं मानते, हम मना। तो सभी की सहमति यहां पर आवश्यक है। तो आर्टिकल 5 क्यों इंपॉर्टेंट है, आई थिंक आपको समझ आ गया होगा। और करंट इवेंट में आप दो चीजों को यहां पर एड ऑन कर सकते हैं, दो चीजों को जोड़ सकते हैं, जैसे कि हमने यहां पर बताया कि रशिया यूक्रेन वॉर के दौरान जो है चर्चा में आया था और अभी हाल ही में ये जो दो इसके सदस्य बने, इसलिए यहां पर जो नाटो है वो जो है न्यूज में आया था, वो चर्चा में आया था। तो इन चीजों को आप यहां पर डाल सकते हैं, लिख सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आज का यह लेक्चर आपको समझ आया होगा, आपने समझा होगा। आगे और भी इसी प्रकार के हम आपके लिए टॉपिक लेकर आते रहेंगे, ऐसे आप हमारे साथ बने रहें, एंजॉय करते रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you so much. जय हिंद।